नया IBN 7 hausla hai।
नमस्कार, आप देख रहे हैं आईबीएन सेवन, मैं हूँ आकाश सोनी। रात 8 बजे आज बात करेंगे केंद्र सरकार के रिपोर्ट कार्ड की। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बेंगलुरु में एक जनसभा को संबोधित किया। इस मौके पर प्रधानमंत्री मोदी ने केंद्र सरकार की उपलब्धियाँ गिनाई, पिछली सरकार की नाकामियां भी बताई और मौजूदा सरकार का रोडमैप पेश किया। बेंगलुरु में ही बीजेपी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक चल रही है। प्रधानमंत्री मोदी ने अपने भाषण में खासतौर पर भूमि अधिग्रहण बिल का जिक्र किया और अपनी सरकार को किसानों का हितैषी सरकार करार दिया। समझा जा रहा है कि इस राष्ट्रीय कार्यकारिणी में चल रहे मंथन में भी भूमि अधिग्रहण बिल पर फंसी सरकार को राहत देने का कोई उपाय खोजा जा सकता है।
हमारे किसान की जो ताकत है, वो ताकत को हम पहचानते हैं, उसे मजबूती देने का हमारा प्रयास है। जो फसल पैदा होती है उसको सही मार्केट मिले, उस दिशा में हमारा प्रयास, वैल्यू एडिशन हो। आज देश का पशुधन खत्म हो रहा है और मैं हैरान हूँ, जो लोग किसान की जमीन की चिंता के लिए बड़े-बड़े आंदोलन चलाने के लिए निकल पड़े हैं, राजनीतिक रोटियाँ पकाने के लिए निकले हैं, उन्हें यह मालूम नहीं है कि किसान के जीवन में अगर जमीन जातना जितना दुखदायक है, उतना ही अगर पशुधन गाँव से खत्म हो जाएगा तो गाँव का पूरा अर्थ कारण खत्म हो जाने वाला है।
प्रधानमंत्री मोदी ने बेंगलुरु की जनसभा में काले धन को लेकर अपनी सरकार को पूरे नंबर दिए। प्रधानमंत्री मोदी ने काले धन के मुद्दे पर बार-बार हो रहे विरोधी दलों के हमले का भी तगड़ा जवाब दिया।
काला धन आएगा कि नहीं आएगा, ऐसा झूठ चलाया, ऐसा झूठ चलाया भाइयों बहनों, क्योंकि उन्हें मालूम था, वो इतना चीखना चाहते थे, इतना चिल्लाना चाहते थे कि सत्य की आवाज दब जाए, लेकिन सत्य की आवाज कभी दबती नहीं है। समय आने पर वो अपनी पूरी ताकत के साथ मुखर हो जाती है। और आपने देखा होगा, सरकार बनने के बाद पहली कैबिनेट, पहली कैबिनेट मीटिंग में क्या निर्णय किया? तीन साल से दिल्ली में बैठी सरकार सुप्रीम कोर्ट के कहने के बावजूद भी काले धन के संबंध में निर्णय करने को तैयार नहीं थी।
एसआईटी बनाने को तैयार नहीं थी। हमने आते ही पहली कैबिनेट के अंदर एसआईटी बनाने का निर्णय कर लिया और एसआईटी ने काम शुरू कर दिया। सुप्रीम कोर्ट में लगातार एसआईटी अपना रिपोर्ट दे रही है, कानूनी कार्रवाई चल रही है।
प्रधानमंत्री मोदी ने यूपीए सरकार के दौरान हुए कोयला घोटाले का भी जिक्र किया और कहा कि तब कोयला खदान चंद लोगों के खजाने को भरती थी, लेकिन आज केंद्र सरकार ने कोयले को हीरे में बदलकर देश की झोली भरने का काम किया है और देश के सिर्फ 20 कोयला खदानों से 2 लाख करोड़ रुपए से ज्यादा कमाए हैं।
सरकार में उस समय जो लोग बैठे थे वो तो कहते थे ये बढ़ चढ़ करके आंकड़े दिए जाते हैं, सब झूठे हैं, फालतू है। और आंकड़ा इतना बड़ा था, एक लाख छहत्तर हजार crore, one lakh seventy six thousand crore. ये आंकड़ा इतना बड़ा था कि आंकड़ा भी लोगों को भारी लगने लगा था। तो लोग भी कहते थे नहीं यार हुआ तो होगा, लेकिन इतना नहीं हुआ होगा, ये खा तो गए होंगे, ले तो गए होंगे, लेकिन इतना थोड़ा ले जाते हैं। ये रकम इतनी बड़ी थी कि देशवासियों को इस चोरी के माल पर भी शक होने लगा था कि शायद इतना नहीं होगा। लेकिन भाइयों बहनों, आपने जो सरकार बनाई जिसने कोयले में हाथ डाला, पहले कोयले में हाथ डाला था तो तिजोरियाँ भरने लग गई थी लोगों की। हमने कोयले में हाथ डाला, कोयले को हीरा बना करके देश के सामने समर्पित कर दिया है भाई।
प्रधानमंत्री नेशनल ग्राउंड बेंगलुरु में ये बात कह रहे थे और बेंगलुरु में ही बीजेपी कार्यकारिणी की बैठक के पहले दिन काफी सारी बातें हुई, तमाम गतिविधियाँ रही, नेता जोश में नजर आए। इस मौके पर पार्टी अध्यक्ष Amit Shah ने कहा कि मोदी सरकार देश में आ गई है और छा गई है, 10-20 साल तक इस सरकार को कोई हिला नहीं सकता। शाह के मंत्रों की जानकारी दी पार्टी के नेता प्रकाश जावड़ेकर ने।
मोदी सरकार हैज अराइव्ड, मोदी सरकार आ गई है, छा गई है और रहेगी देश के लिए काम करते, और आने वाले 10-20 साल वो ये काम करती रहेगी।
और इसी से जुड़ा है हमारा आज का सवाल, आपकी राय हम जानना चाहते हैं और आज का सवाल है, क्या भारत में अगले 20 साल तक रहेगा मोदी राज? अगर आपको लगता है हां तो I B N seven space Y type कीजिए, आपको लगता है नहीं तो टाइप कीजिए I B N seven space N. अपनी राय 51818 पर एसएमएस कर दीजिए। आपकी राय हम इसी कार्यक्रम के आखिर में दिखाएँगे।
पर इसी पर हम चर्चा करने वाले हैं, क्या भारत में अगले 20 साल तक मोदी राज रहने वाला है? इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है दिल्ली से कांग्रेस प्रवक्ता शकील अहमद, सीपीआई के नेता अतुल कुमार अंजान, बेंगलुरु से बीजेपी प्रवक्ता नवीन कोहली और स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद है वरिष्ठ पत्रकार नीलांजन मुखोपाध्याय। सबसे पहले नवीन कोहली जी, ये जो बात कही गई है, क्या आप मान के चल रहे हैं कि आप 10 से 20 साल सरकार में रहने वाले, ये कॉन्टेक्स्ट क्या था, किस तरह से ये बात रखी गई है?
इसका संदर्भ या कॉन्टेक्स्ट जो आप कह रहे हैं बड़ा स्पष्ट था।
जी,
कांग्रेस और जो मुख्य विपक्षी दल है वो लगातार हमारे गुणों की जगह जो काम देश हित में हो रहे हैं कहीं ना कहीं दोष खोजने में लगी हुई है। उनको तो कहा, हमारे अध्यक्ष जी ने कहा कि भाई पहले अपना नेता ढूंढ ले, और यदि उनका यही फोकस रहेगा, भाई प्रधानमंत्री जनधन योजना से गरीबों के बैंक अकाउंट खुल गए, 40 साल पहले इंदिरा गांधी जी ने राजकरण किया था, राष्ट्रीयकरण किया था बैंकों का, आज तक तो खुला नहीं। तो 10 महीने का हिसाब देते हुए जो काम होते हैं, तो यदि ऐसे ही जाए और जिस रूप से कांग्रेस लगी हुई है कि भ्रामक राजनीति करना और सिर्फ असत्य बोलना, हर चीज को एक अलग रूप से डालने के लिए, तो ऐसा लगता है कि देश में 15, 20, 25 साल तक ये अपने आप को बाहर रखना चाहते हैं राजनीति से, और मोदी जी काम करेंगे तो देश की जनता के सामने रिपोर्ट कार्ड लेकर जाएंगे।
जवाब में भी हमला है शकील अहमद आप, आपके ऊपर, लेकिन कहीं ये खुशफहमी तो नहीं है बीजेपी की? शकील साहब।
देखिए, <clears throat> सपने देखने पे कोई रोक नहीं है और अभी तक देश में या दुनिया में हम लोगों की जानकारी में कोई ऐसा कानून नहीं बना है जिसमें सपने देखने वालों को आप प्रताड़ित कर सकते हैं या सजा देख सकते, दे सकते हैं।
जी जी
सपने देखने के लिए हर आदमी स्वतंत्र है। ये, ये पिछली बार भी आए थे 2004 में, जिस तरह ये गए, 6 महीना पहले ये इनको इतनी खुशफहमी थी कि 6 महीना पहले ही उन्होंने चुनाव करा दिया था और जनता ने इनको घर बैठा ला था 10 साल तक। ये नलिन जी और उनके पार्टी के लोग नरेंद्र मोदी जी भूल गए और सारी बात असत्य कही नरेंद्र मोदी जी ने। उन्होंने कहा पहली कैबिनेट में एसआईटी बनाया ये सही है, लेकिन यूपीए सरकार की जो लास्ट कैबिनेट हुई उसी में बनना था एसआईटी। यूपीए सरकार ने मर्यादा दिखाते हुए कहा कि चुनाव देश में हो रहे हैं, चुनाव के बाद नतीजे के बाद अगर हम आएंगे तो हम बनाएंगे एसआईटी, नहीं तो जो अगली सरकार आएगी वो एसआईटी बनाएगी।
बिल्कुल बिल्कुल, इसका मैं जवाब लेता हूं।
इस मर्यादा का पालन करते हुए हमने छोड़ा है।
नलिन जी, कब तक आपने जो पहला एक कदम उठाया काले धन का, उसी को आप भुनाते रहेंगे?
कोयले, कोयले की बात, कोयले की बात सुन लीजिए ना, मैं एक एक बात का जवाब दे रहा हूं।
क्योंकि अब तो बिल्कुल बिल्कुल शकील साहब, जी जी जी
आप, आपने सवाल किया है प्रधानमंत्री का तो मुझको जवाब तो देने दीजिए ना।
कोयले के मामले में मनमोहन सिंह जी पहले प्रधानमंत्री थे जिन्होंने कानून बदलने की बात की थी। इसलिए अगर प्रधानमंत्री झूठ बोलने की तय कर लें और मिथ्या बोलते रहें, असत्य बोलते रहें, पब्लिक सुनते सुनते भी पंद्रह लाख लो, लोग रुपया खोज रहे हैं कि कहां सबके अकाउंट में पंद्रह लाख रुपया आया।
मैं जवाब दे देता हूँ, मैं कुछ कहना
ठीक है, आपका जवाब देना चाह रहे हैं हम।
तो इन सब बातों पर भी पूछिए नलिन कोहली जी से जवाब कि पंद्रह लाख रुपया क्या हुआ लोगों का।
नलिन कोहली जी, शकील जी सुन लीजिए। जी जी जी,
शांत हो जाए शकील भाई तो जवाब दूंगा ना। ऐसा है, शकील भाई ने अपनी बात रखी और मैं शकील भाई को बधाई दूंगा।
नहीं, ललित नलिन
विफलता को और नाकामी को ये मर्यादा की भाषा दे रहे हैं। <laughs> पहली बार मतलब कह रहे आखिरी कैबिनेट मीटिंग में 2011 में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि कुछ करिए एसआईटी का, तीन साल तक सो गए।
नहीं हुआ देश में सात करोड़ सात करोड़ अकाउंट कांग्रेस के समय में खुल गया था, यूपीए के समय में खुल गया था।
2004 में पूर्व प्रधानमंत्री ने कहा कि कोयले का हम पॉलिसी बदलना चाहते हैं। 2010 तक सारे घोटाले हो गए, 2G के बाद कोयला घोटाले के ऊपर में सीएजी की रिपोर्ट आ गई, तब भी नहीं किया। 2014 में सरकार बदली, उसने कर लिया।
कोयला में कहां से टू जी आ गया भाई?
तो ये विफलताओं को यदि ये मर्यादा के नाम पर कहकर अपना हाथ धोना चाहते हैं तो मैं अपने पुराने बात पे लौट गया हूं कि झूठ और असत्य को आप अपनी कामयाबी अगर दिखाना चाहते हैं तो मैं मानता हूं कि बड़ी कामयाबी हुई है कांग्रेस सरकार की, यूपीए सरकार की। और शकील भाई उस पर एक और बहुत बढ़िया पहलू दिखा रहे हैं,
आप दोनों हमारे साथ रहे। हमारे साथ अतुल अंजान जी भी जुड़े हुए हैं, सीपीआई के नेता, वरिष्ठ नेता हैं।
झूठ
अतुल जी, आप एक पॉलिटिकल ऑब्जर्वर के तौर पे और सीपीआई के एक वरिष्ठ नेता के तौर पर ध्यान से देख रहे होंगे BJP के राष्ट्रीय अधिवेशन को।
के, के देश में हमने खाता खुलवाया है, सात करोड़ खाते कांग्रेस के शासन में खुल गए थे।
आपसे जानना चाहता हूं अतुल कुमार अंजान जी कि आप BJP किस दिशा में BJP को जाते हुए देख रहे हैं अभी?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी अपने रास्ते से कहां जा रही है ये तो मैं नहीं जानता, लेकिन एक बात जानता हूं कि पहले अफसरशाही हो चलती थी, नौकरशाह चलते थे, तमाम शाह, ये मोदी शाह की सरकार है। मोदी बोलते हैं कि Amit Shah ने बड़ा अच्छा चमत्कार किया, Amit Shah कह रहे हैं कि 10 महीने में, साल भर में देश बदल दिया। प्रधानमंत्री जी जो कुछ बोल रहे हैं, मैं एक बात पूछना चाहता हूं, गीता को वो राष्ट्रीय ग्रंथ बनाना चाहते हैं, उस गीता पर हाथ रख के प्रधानमंत्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी ये कह दें, क्या उन्होंने ये नहीं कहा चुनाव के अंदर एक सौ तिरपन मीटिंगों में कि अगर भारतीय जनता पार्टी की सरकार आएगी तो 100 दिनों में काला धन विदेशों से आएगा और हर परिवार के खाते में 15 लाख रुपया जाएगा। क्या हुआ आज तक? 100 दिन तो गुजर गए, 10 महीने हैं, और ये बता रहे महंगाई को रोक देंगे।
ठीक है, आपकी इजाजत से जवाब ले लूं।
हाँ ले लीजिए।
जी नलिन जी।
मैं इसका जवाब दे दूंगा। मुझे एक चीज की बड़ी संतुष्टि हो रही है, बहुत मैं प्रसन्न हूं कि अतुल अंजान जी जो लेफ्ट पार्टी से जो भगवान को नकार के स्टेट को भगवान का दायरा देते हैं और रुख देते हैं, कम से कम आज गीता पे आ गए, तो मैं इसको भी एक कामयाबी के दायरे में जरूर लूंगा।
अरे आपके खुदा नहीं है भगवान, हम भी मानते हैं, आप नहीं मानते। हम दरिद्र नहीं नहीं दरिद्र नहीं नहीं आपको आपको बता दें कि नहीं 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 नलिन जी, नलिन जी आपको बता दें इसी पर कि
एक अच्छी बात है। एक सौ तेरह पे एक मिनट, एक मिनट अतुल जी, क्यों नाराज हो रहे? मैंने बड़े शांति से आपकी बात सुनी,
नहीं नलिन जी, नलिन जी
मार्क्सिज्म और भगवत गीता पर
मैं
वो
हम ही ने एक किताब
शांति से अपनी बात रख रहा हूं,
वो कुछ
लिखी है, आप
आपकी
स्पष्ट करना चाह रहे हैं,
पढ़िए उसको।
बात सुनी,
नहीं नहीं पढ़िए
स्पष्टीकरण ले
मैं अपनी बात तो पूरी
आप
लीजिए अतुल जी का।
कह दूं, पूरी बात कह दूं, फिर अतुल जी जरूर उसके बाद आप नाराज होइएगा।
उसकी बात को, आप पढ़िए, आप इतना हमला मत कीजिए। हाँ कहिए जी।
सिर्फ अपनी बात कहने दीजिए, उत्तेजित नहीं हो, आराम से।
नहीं नहीं, नाराज नहीं हो रहे हैं आपकी बात, हम आपके भ्रामक और तोड़क प्रचारक को सही प्रचार मानता हूं।
तो मैं आपसे जो कह रहा था, एक सौ तिरपन जो इन्होंने रैलीज कही थी, बड़ी खुशी होगी अगर वो तिरपन, एक सौ तिरपन रैली मुझे गन के सुना दे, मैं सबकी फुटेज भेज दूंगा, सब फुटेज में दिखा दूंगा। और मुझे दिखा दीजिए एक वाक्य मोदी जी ने कहा कि सौ दिन में वापस आएंगे, गीता के नाम जरूर उन्होंने ले लिया, वो भेजिए ना लिस्ट, मैं भी आपको फुटेज भेज दूंगा और इसी प्रोग्राम पे वापस आकर बहस कर लेते हैं, इसमें क्या दिक्कत है?
यूट्यूब में देखें। अब अब मैं जवाब दे रहा हूं, मेरी कोई बात मत मानिए नलिन जी, मेरी बात मत मानिए, मेरी बात मिथ्या है।
जी अतुल जी।
लेकिन ये सारे टेलीविजन के चैनल एक यूट्यूब नाम की संस्था चलाते हैं। यूट्यूब में आप भी घर जा करके आदरणीय प्रातः स्मरणीय श्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी जी के जितने वक्तव्य हैं और भाषण हैं उनको सुन लीजिए।
मैंने सारे रैली देखे हैं सर, उन्होंने ऐसे शब्द कहे ही नहीं,
देखे आपने नहीं, आप सुनिए, आप अभिभूत थे, आप अभिभूत थे, आप एक एक शब्द पर ध्यान नहीं दे रहे थे।
वो है ही नहीं, उन्होंने सौ दिन कहा ही नहीं। जो सौ दिन की जगह राजनाथ जी ने कहा था कि डेढ़ सौ दिन के अंदर आ सकती है, पहले दिन ही एसआईटी प्रक्रिया तो शुरू हो ही गई ना, प्रक्रिया पहले तो कभी हुई नहीं, पर मोदी जी ने कब कहा कि सौ दिन में आएंगे, मुझे सुना दीजिए।
नहीं नहीं, आप तो कह रहा हूं, आप, आप और सुनिए, मेरे भगवान की ठेकेदारी, भगवान की ठेकेदारी, नहीं नहीं, भगवान की ठेकेदारी आप लेते हैं गिरजाघर गिरा करके। नहीं नहीं, आप भगवान की ठेकेदारी गिरजाघर गिरा कर लेते हैं।
वो पिछली सरकार के प्रधानमंत्री बाकायदा मनमोहन जी ने कहा कि सौ दिन में आएंगे।
मैं आपसे कहूं, मैं आपसे कहूं, राम रामचरित मानस में नहीं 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 नहीं, कंफ्यूजन कहीं नहीं है, कंफ्यूजन कहीं नहीं है।
थोड़ा कंफ्यूजन है लेकिन मैं दूर कर रहा हूं,
अच्छा एक बात ये मैं बताऊं, आप, अच्छा ये नलिन जी, आपने कहा कि जनधन योजना, आप बैंकों के नहीं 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 नहीं, आप ये मैं नहीं नहीं, मेरे, आप बैंकों के राष्ट्रीयकरण को सही मानते हैं?
मुझे नहीं है, मैं सिर्फ आपको बड़ी विनम्रता से याद दिला रहा हूं।
आप बैंकों के राष्ट्रीयकरण को सही मानते हैं?
मैं इसका जवाब दे देता हूं। जो राष्ट्रीयकरण हुआ देश हित में हुआ, लेकिन जो उसके साथ उद्देश्य लगे थे क्या वो पूरे हुए? हर चीज का एक उद्देश्य होता है जो देश हित में होता है।
नहीं, ये ये हाँ हाँ ये, ये हाँ बिल्कुल, नहीं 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 बिल्कुल,
पचास करोड़ लोगों के बैंक अकाउंट इस देश में चालीस साल में खुल नहीं पाए, आज साढ़े बारह करोड़ खुले तो है ना अतुल जी।
अरे अच्छा ठीक,
आपको इससे क्या दिक्कत हो रही है कि गरीबों के बैंक अकाउंट खुल गए?
अच्छा अच्छा ठीक है, नहीं नहीं मैं मैं आ गया, मैं मैं वही नली,
अब अगर बैंक अकाउंट खुले तो अगला कदम क्या होगा? साठ सत्तर प्रतिशत बैंकों में पैसे नहीं है, उन अकाउंटों में पैसे की व्यवस्था होनी चाहिए।
नहीं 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 अब मैं बैंक अकाउंट के, मैं आ रहा हूं, मैं आपको बता रहा हूं, जवाब दे रहा हूं, मैं जवाब मैं जवाब दे रहा हूं।
ऐसा कहना जैसे गांव में सड़क ना हो तो ये थोड़ी ना होगा कि क्योंकि लोगों के पास साइकिल नहीं है, गाड़ी नहीं है तो सड़क नहीं बननी चाहिए।
नहीं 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 <laughs> अरे अब आगे, अब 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 मैं आपके बैंक राष्ट्रीयकरण पे कह, मुझे बड़ा अच्छा लगा, मैं मुझे मुझे बड़ा अच्छा लगा, नहीं नहीं मुझे बड़ा मुझे अच्छा लगा कि <coughs> मुझे अच्छा लगा कि आप कह रहे हैं कि बैंक का राष्ट्रीयकरण देश हित में हुआ, लेकिन आपकी जानकारी के लिए जब बैंकों का राष्ट्रीयकरण हो गया उन्नीस सौ उनहत्तर में, उसके बाद आपकी पार्टी के नेता श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी और उस समय जो संसदीय दल के नेता थे और भारतीय जनसंघ के अध्यक्ष बलराज मधोक, दोनों गए सुप्रीम कोर्ट में कि बैंक का राष्ट्रीयकरण गलत है, और तीन हफ्ते बहस हुई स्वर्गीय आर के गर्ग के द्वारा और तमाम लोगों के द्वारा, और एक बड़े कॉन्स्टिट्यूशनल पीठ ने यह कहा कि संसद को बैंकों के राष्ट्रीयकरण का अधिकार है।
पहले बैंक अकाउंट होगा तो आगे जाके बाकी काम भी होंगे ना अतुल जी। तो आपको भी खुशी होनी चाहिए कि गरीबों के बैंक अकाउंट खुल रहे हैं, कम से कम लेफ्ट पार्टीज तो गरीबों के हित की बात करती रही है।
यह आपकी जानकारी के लिए जोड़ देता हूं कि अटल बिहारी वाजपेयी जी और जनसंघ के बलराज मधोक अध्यक्ष, इन्होंने इसका विरोध किया था।
मैं इसका जवाब दे देता हूं, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन वो एक मिनट अतुल जी,
नलिन जी, इसका जवाब फिर मैं
आज आप लूट रहे हैं, ठीक
अतुल जी, आपने
नीलांजन जी के पास
वैसे ही जो
इतिहास के पन्ने को
आऊँगा यहाँ पे।
बात आप कह रहे हैं
नलिन जी
खोला है, इसमें भी मुझे कोई दिक्कत
10-15 लाख का, वो गलत कह रहे हैं।
ठीक है, नलिन जी आपका जवाब, उसके बाद मैं नीलांजन के, नीलांजन जी के पास यहां पर आ रहा हूं। नवीन जी,
मुझे याद दिलाया, धन्यवाद।
जी जी
मुझे इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि इतिहास के पन्नों से आप ज्यादा जुड़े हैं, आज की अर्थव्यवस्था से नहीं, और आगे भविष्य में क्या होना चाहिए उससे कम इंटरेस्ट है आपका।
हम जुड़े हैं,
अब आ जाते हैं, वो केस जीते नहीं जीते तो सुप्रीम कोर्ट का अगर लग गया उस पर स्टैंप तो देश हित में माना ही जाएगा ना।
हम जुड़े हैं। आ
हम अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए आज जो
नहीं, नहीं माना जाएगा, लेकिन आप तो विरोधी
एक मिनट,
काम होने चाहिए
थे, आप तो
आप सबको रोक रहा हूं, शकील जी भी कुछ
40 साल पहले उसको
विरोधी थे।
बोलना चाह रहे हैं, लेकिन पहले नीलांजन जी आपके पास आ रहा हूं और आपसे बहुत
आज किए जा रहे हैं, उसकी खुशी और संतुष्टि आपको है नहीं।
अरे जनधन, नहीं, जनधन तो आपने खुलवाया है, नहीं, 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 बहुत अच्छा काम किया है।
ऑब्जेक्टिवली मैं एक चीज जानना चाहता हूं कि पहला दिन BJP की राष्ट्रीय कार्यकारिणी का आपको क्या खास बातें वहां पर नजर आई?
नहीं सुनिए, अब आप अपनी प्रशंसा भी सुनिए, मेरे जैसे आदमी से प्रशंसा सुनिए। अशोक जी, एक, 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 आ, मुझे कहने दीजिए जरा सा एक बात कि सोनी
BJP क्या इस वक्त एक कठिन दोराहे पर खड़ी है?
देखिए, जब ये पूरी बहस शुरू हुई थी सबसे पहले आपने
जी, आकाश जी, अरे
अतुल जी एक मिनट, मेरे पास एक
नलिन जी को,
प्रशंसा की
मेहमान है
अतुल जी, अतुल जी,
बात
जिनके पास अभी तक मैं
अतुल जी
कहने दीजिए ना।
गया नहीं हूं।
एक मिनट,
अतुल जी एक मिनट, नीलांजन जी
जब ये पूरी बहस शुरू हुई थी सबसे पहले आपने नलिन जी को पूछा था ये 20 साल वाली जो बात है, तो मुझे लगा था कि नलिन जी बिल्कुल बोलेंगे थोड़ा मुस्कुरा के, बिल्कुल अपने टिपिकल अदा में, कि वो एक जुमला था।
जी हम्म
दरअसल क्या है कि जब सबसे पहली बार दोपहर को जब हमें पता चला कि जावड़ेकर जी ने ये दावा किया है, तो मेरा पहला जो थॉट था, मेरे को किसने पूछा था कि आपका क्या रिएक्शन है, मैंने कहा इसमें तो उनकी पार्टी के अंदर काफी खिंचाई होगी, उनको तो ये कहना चाहिए था कि हम अनंत काल के लिए राज करेंगे। लेकिन मजाक और सरकाजम को अलग अलग हटके हम लोग अगर बहुत सीरियसली बात करें, मुझे नहीं लगता कि इस तरह के जो दावा है कि वो बहुत सीरियस है, क्योंकि 20 साल की बात छोड़ दीजिए, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी, देखिए देखिए कोई भी पॉलिटिकल पार्टी, देखिए ये एक्चुअली बेसिकली ग्रैंड स्टैंडिंग है, you know आप वहां करके दावा दे रहे हैं।
जी नहीं, पर क्या ये अति आत्मविश्वास दर्शाता है?
सवाल यह है कि आज के तारीख में जो वोटर जो है इतना इम्पेशेंट हो चुका है। जब आपको याद होगा कि जब पूरा जो लोकसभा का जब कैंपेन चल रहा था, हम ये बार बार बोले थे कि मोदी जी ने कैंपेन किया है कि आपने कांग्रेस को 60 साल दिए, मेरे को 5 साल दी, दे दीजिए। जब उनको दे दिया गया तब हम लोग इसी स्टूडियो में बोले थे कि उनको मिल तो गए हैं 5 साल, लेकिन जनता जो है उनको 60 दिन नहीं देंगे। ये बहुत इम्पेशेंट युग है और ये पूरा का पूरा जो राजनीति तो बिहार, बिहार
अच्छा, बिहार पर भी जो बयान ऐसे आ रहे हैं, ऐसा लग रहा है Amit Shah साहब को लग रहा है कि BJP वहां जीती हुई बैठी है।
देखिए वो तो दिल्ली भी जीती हुई लग रही थी सब लोगों को, लेकिन दिल्ली में फाइनली क्या हुआ, सिंगल डिजिट तो छोड़िए, मतलब बिल्कुल शर्मनाक इस तरह का, मतलब सिक्किम के बाद इस तरह का टोटल सफाया शायद बहुत ही कम जगह होता है।
नलिन जी, क्या आप मानते हैं?
तो, तो इलेक्टोरेट को एक आखिरी बात है, इलेक्टोरेट को कभी भी टेकन फॉर ग्रांटेड नहीं लेना चाहिए।
जी जी
और नलिन जी एक माजे हुए पॉलिटिकल ऑब्जर्वर हैं, पार्टी में जाने के पहले उनको पता है कि इस तरह से मतलब किसी भी वोटर को टेकन फॉर ग्रांटेड नहीं करना चाहिए।
नलिन जी, क्या आप वोटर को टेकन फॉर ग्रांटेड ले रहे हैं? क्योंकि चाहे किसानों के मुद्दे हो, वहां आपको शायद और काम करने की जरूरत है, लैंड बिल पर अभी देश को कन्विंस करने की जरूरत है, बिहार का रण बिल्कुल भी आसान नहीं रहने वाला है।
इसका जवाब देता हूं।
मैं इस बात से सहमत हूं कि आप वोटर को नहीं, किसी को भी आप टेक फॉर ग्रांटेड नहीं करते, बिल्कुल सही बात है ये। लेकिन जो कॉन्टेक्स्ट है, जो मैंने पहले ही शुरू में, कार्यक्रम के शुरू में कहा, वो कॉन्टेक्स्ट वोटर नहीं, कांग्रेस पार्टी और विपक्षी दल थे। तो ये कमेंट उन पर था। आप मुझे बताइए, जो पार्टी लगातार हमारी नुक्स ढूंढ रही है, उनको आज ये नहीं पता, जैसे हमारे अध्यक्ष ने कहा उनका नेता कहाँ है।
नहीं, अब आप खुद की बात करें, लेकिन अब
शकील भाई अगर चाहे तो अभी बता सकते हैं, बहुत बड़ा काम करेंगे, अपनी पार्टी के अन्य नेताओं को वो बता पाएंगे कि उनको जानकारी है, देश को भी थोड़ी जानकारी मिल जाएगी, 46 दिन है।
नहीं, उनको पता है, वो बताएंगे नहीं।
लेकिन अब आइए दूसरे पॉइंट पे, जो उन्होंने कहा दिल्ली पे, इस बात को भी हमारे अध्यक्ष जी Amit Shah जी ने रखा। ऐसा नहीं है कि भाजपा जो है हर चुनाव को जीती है, कोई पार्टी ऐसी नहीं है जो हर चुनाव को जीती है, एकमात्र कम्युनिस्ट राज के अंदर में जो एक सिंगल पार्टी होती है, तो एक नाम के लिए एक वोट होता है और वही जीतते हैं। हम लोग हारे भी हैं, बहुत हारे हैं, और लेकिन हर हार से कुछ सीखते, अपने विचारधारा को आगे रखते हुए बढ़े हैं, कार्यकर-, कार्यकर्ताओं की मेहनत से आगे बढ़े हैं, वोटर से जुड़े हैं, इसीलिए तो इस मुकाम तक पहुंचे हैं। तो इस पूरे यात्रा को हम समझते हैं, हर हार से सीख मिलती है, और सीख अगर नहीं ले कोई भी राजनीतिक दल हो तो वो वहीं की वहीं खड़ी रह जाती है, पिछड़ जाती है, सीख से ही आगे बढ़ते हैं। तो ये वोटर के को कॉन्टेक्स्ट में आप देख रहे हैं कि टेक फॉर ग्रांटेड जो कह रहे हैं, मैं उससे सहमत नहीं है। ये टिप्पणी कांग्रेस और विपक्षी दलों पे था, जो आपने जैसे, अ, नीलांजन जी ने कहा कि जिस रूप से एक सॉर्ट ऑफ, अ, अ, कॉन्टेक्स्ट है उसको हमने आगे रखा है।
शकील साहब, कुछ जो ऑब्जर्वर्स हैं BJP के, वो ये कह रहे हैं कि अब तक जब भी जो जानकारी आती थी ऐसे अधिवेशनों से, उससे आप अंदाज लगा सकते थे कि पार्टी की रणनीति क्या है, लेकिन इस बार उसकी थोड़ी कमी नजर आ रही है। क्या आपको ऐसा लगा शकील साहब?
देखिए, पार्टी की रणनीति तो बिल्कुल गलत बयानी की लग रही है और नलिन जी को राहुल जी कहाँ है कहाँ नहीं है उससे ज्यादा फायदा पहुंचेगा उससे। याद करा दें, आज Narendra Modi जी कंप्यूटर की बात हर जगह कहते हैं कि देश का माथा ऊंचा हुआ है। जब राजीव गांधी जी ने कंप्यूटर की शुरुआत एक तरह से इस देश में की थी तो इनके सबसे बड़े नेता अटल बिहारी वाजपेयी जी ने पार्लियामेंट में बैलगाड़ी के साथ जुलूस निकाला था कि लोगों को बेकार करने के लिए राजीव गांधी जी कंप्यूटरीकरण कर रहे हैं।
शकील साहब इतनी पीछे क्यों जा रहे हैं, आज ही में रहे ना।
आज Narendra Modi जी दुनिया में घूम के और देश में आके कह रहे हैं कि हमारा माथा ऊंचा हुआ है, कंप्यूटर में देश ने बड़ी तरक्की की है।
तो तब आपको सीटें भी तो मिल गई थी, आज नहीं है आपके पास।
आज ही निकला है वो कार्टून जब अटल फोटो है साथ में कि अटल बिहारी वाजपेयी जी पार्लियामेंट में बैलगाड़ी पर चढ़ के आए हैं।
जवाब दे
तो नलिन जी ये जानकारी ले लें और ये भी जानकारी ले लें कि सात करोड़ खाते हमारे टाइम में खुले थे, बारह करोड़ आज हुआ है, पांच बढ़ करके दस महीने में सात करोड़ खाते इस योजना से अलग नाम में सात करोड़ खाते हमारे शासनकाल में, यूपीए के शासनकाल में खुले हैं।
मैं जवाब
लेकिन आपने झूठ बोलने का तय कर लिया है आपके प्रधानमंत्री ने कि देश के लोगों को मूर्ख बनाने का प्रयास करके एक बार वोट ले
जी नलिन जी, नलिन जी अब आपका जवाब।
मैं कर लेता हूं, जवाब दे देता हूं।
लिया और बीस साल तक मूर्ख बनाते रहेंगे। काठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ती है नलिन जी चूल्हे पे।
काल की हांडी एक बार चढ़ती है, चढ़ गई।
जी जी, अब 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 जवाब ले लें शकील साहब।
Narendra Modi जी का जो मुलम्मा था, आज जावड़ेकर जी ने कहा है कि 2014 हमारे जीत का साल था, लेकिन ये नहीं कहा कि 2015
जी नलिन जी,
मैं जवाब दे दूँ?
से हमारे हार का साल शुरू हो गया और हमारे हाल का सिलसिला शुरू हो गया।
वो शकील शकील साहब आपको अनुमति देंगे नहीं, आपको शुरू होना पड़ेगा।
और एक बात आपको कहना चाहते हैं कि अगर नलिन जी से ही सारी बात करवानी थी तो हम लोगों को तीन आदमी को क्यों आपने आमंत्रित किया?
मैं जवाब दे दूँ?
आपने जब तीन सवाल पूछ ले तो जवाब तो देने दीजिए उनको।
आप उन्हीं से सारी बातें करवाते, समय देखा कीजिए और बैलेंस होके समय लोगों को दिया कीजिए,
आपकी इजाजत से अब जवाब ले लूं।
बैलेंस होके समय दिया कीजिए, टाइम डिस्ट्रीब्यूट कीजिए ठीक से। आप उन्हीं से सारी बातें करवा रहे हैं।
ऐसा है ऐसा है जब राहुल गांधी जी आ जाएँगे आपको मुझसे बहुत ज्यादा समय मिलेगा, क्यों चिंता कर रहे हैं शकील भाई? दूसरी बात जो आपने अभी कहा, बैलगाड़ी वाला जो बैलगाड़ी वाली बात जो की, धन्यवाद।
नहीं नहीं, मैं आपको नहीं कह रहा हूं, आपको तो वो फेवर ही कर रहे हैं।
आपने सात करोड़ अकाउंट दस साल में किए तो बैलगाड़ी की गति से आए, सुपरफास्ट बुलेट ट्रेन की गति से देख लिया कि दस महीने के अंदर में, आठ महीने के अंदर में साढ़े बारह करोड़ खुल गए।
मैं कह रहा हूं एंकर साहब को कि आपने बुलाया है चार लोगों को तो बराबर का समय दीजिए, ये मैं कह रहा हूं नलिन जी, आपको नहीं कह
जी
तो मैं धन्यवाद
रहा हूं।
जी जी शकील साहब समझ गए हम।
आपका कर रहा हूं कि आपने बैलगाड़ी वाली सही बात पकड़ी। दूसरा, अरे सुन लीजिए शकील भाई, शकील भाई सुन लीजिए, मैंने आपकी पूरी बात बड़ी विनम्रता से सुनी। अब आगे आ जाते हैं, राजीव गांधी जी का प्रधानमंत्री मोदी जी ने 15 अगस्त को जितने पूर्व प्रधानमंत्री हैं सबको साधुवाद करते हुए कहा, जिन्होंने भी देश हित में कुछ किया हम उनकी तारीफ करते हैं। आप तो नरसिम्हा राव जी को भी भूल गए, पहले प्रधानमंत्री थे नेहरू गांधी परिवार के बाहर, जिनका नाम आपकी अध्यक्षता ने कभी लिया ही नहीं, कुछ उनके लिए सोचा ही नहीं। तो मतलब ऐसा है, आप श्रेय जो है सिर्फ एक खानदान तक रखते हैं, पर कोई बात नहीं, वो आपकी राजनीति है, आपको बधाई।
आप, आप अपनी जानकारी दुरुस्त कर लीजिए।
आखिरी बात मैं कह रहा हूं यहां पर, जो आपने कहा कि राहुल गांधी जी की हम चिंता ना करें, हमें चिंता नहीं है।
ये जो आज उनके वित्त मंत्री थे डॉक्टर मनमोहन सिंह जी ने उनको प्रधानमंत्री बनाया गया।
हो सकता है ये गलतफहमी आपको है कि हमें चिंता है कि वो देश के बाहर है, कि आपको मैं ये बिल्कुल स्पष्ट कह रहा हूं, आपको आपके नेता बधाई, आपको आपके नेता बधाई भाई साहब।
ये डॉक्टर मनमोहन सिंह जी उन्हीं के वित्त मंत्री थे और उन्हीं के शासनकाल में इकोनॉमी ओपन हुई थी। आप अपना ज्ञान थोड़ा ठीक कर लीजिए, जानकारी थोड़ी ठीक कर लीजिए
क्यों हम चिंता करेंगे? जो देश
मेरे
नलिन जी
प्रश्न
पास वक्त
कि
उठा रहा है उसके
समाप्त हो रहा है।
नरसिम्हा राव जी के ही वित्त मंत्री थे डॉक्टर मनमोहन सिंह जी,
लिए हम भी, हमें भी लगा, आप तो रोज ही प्रश्न उठाते हो, आप तो रोज।
शकील साहब,
जिनके नेतृत्व में इकोनॉमी
बाकी ऐसा है, मैं आपको एक चीज
नलिन जी,
ओपन हुई थी और उन्हीं
आश्वस्त कर रहा हूं,
निरंजन जी और अतुल
को
जो
कुमार अनजान
प्रधानमंत्री सोनिया गांधी
आपने अच्छे
जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
जी ने और
काम किए उसकी।
अब बारी है जनता की। सवाल हमने आपसे ये पूछा था Kya Agle 20 Saal तक वाकई रहेगा मोदी राज? इसके जवाब में बड़ी संख्या में हमें जवाब मिले हैं। इक्यासी फीसदी लोगों ने हाँ में जवाब दिया है, यानी बहुत बड़ा वर्ग है जो एसएमएस कर रहा है हमको और ये कह रहा है कि उनको विश्वास है कि 20 साल और मोदी राज रहने वाला है। सिर्फ 19 फीसदी लोगों ने नहीं में जवाब दिया है। इसको देखकर मुझे भी थोड़ा आश्चर्य हो रहा है, लेकिन ये नतीजे आपके सामने हैं।